असत्य पर सत्य की जीत का त्योहार Dussehra देश भर में मनाया गया। जगह जगह रावण के पुतले फूके गए। इस बीच Bihar के Patna से CM Nitish Kumar का एक वीडियो social media पर जमकर वायरल हो रहा है। दरअसल CM Nitish Kumar और Deputy CM Samrat Chaudhary ने Patna के Gandhi Maidan में आयोजित Dussehra समारोह में शिरकत की। इस दौरान सभी मेहमानों को धनुष बाण दिए गए। सीएम नीतीश भी धनुष बाण लेकर खड़े हो गए। फिर जब Ravana Dahan के लिए धनुष से तीर छोड़ा जाना था, तब सीएम नीतीश के हाथ से धनुष और बाण दोनों ही छूटकर मंच से नीचे गिर गए। इस मूवमेंट को कैमरे में किसी ने कैद कर लिया, जो लगातार अब सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। आप भी देखिए ये वीडियो।
रामचंद्र की। और ये तीर चला है।
इसे लेकर सोशल मीडिया पर रिएक्शन की बाढ़ सी आ गई है। लोगों ने इस पर तरह तरह के कमेंट किए हैं। इनमें से कुछ हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। राहुल सैनी नाम के एक यूजर ने लिखा, Bihar के मुख्यमंत्री Nitish Kumar जी ने धनुष और बाण दोनों चलाकर रावण का वध किया। तो वहीं अंकित नाम के एक और यूजर ने कुछ इस तरह से कमेंट किया, हर साल Dussehra में किसी ना किसी नेता के साथ ये होता है, इस बार नीतीश जी के साथ ये हुआ। बता दें कि हर साल Dussehra में इस तरह की कोई ना कोई वीडियो सामने आ ही जाती है। बीते सालों में कई लोगों के हाथों से धनुष और बाण गिरने की वीडियो सामने आई है। इनमें पीएम Modi और बीजेपी सांसद कंगना रनौत का भी नाम शामिल है। पिछले साल Dussehra पर भी कुछ इसी तरह कंगना रनौत के हाथों से भी धनुष बाण छूट गया था। इसी मौके को याद करते हुए एक यूजर ने लिखा कि पिछले साल कंगना इतनी वायरल थी कि इस साल Nitish Kumar ने उनकी कॉपी करने की सोच ली है। जरा आप भी देखिए ये वीडियो।
नाम ही भूल जाता हूँ यार इसका। अरे सौरभ, इसका नाम ही भूल जाता हूँ।
कंगना रनौत।
कंगना जी असत्य पे सत्य की जीत कर रही हैं।
2017 में पीएम Modi रामलीला मैदान पर Ravana Dahan करने पहुंचे थे, तब कुछ ऐसा ही नजारा देखने को मिला था। उनके भी हाथों से धनुष और बाण फिसल गया था। आप भी देखिए 2017 का वो वीडियो।
तो देखा आपने, जो नजारा Gandhi Maidan में देखा गया वही नजारा इससे पहले भी कई मौकों पर देखा जा चुका है। बड़े कम मौके ऐसे होते हैं जब राजनेता राजनीति नहीं बल्कि किसी और मुद्दे को लेकर खबरों में आ जाए, और ये ऐसा ही एक मौका था। इसी तरह की और viral video देखने के लिए आप देखते रहिए DB Live. नमस्कार।